अभी की बात का ना, खाना खाने के पहले बबाबा ये जो आप तदाकार और तद्रूप बोलते हैं एक तो ये शब्द पहले भी परंपरा में थे तो आप ने ये शब्दों का चुनाव क्यों किया है और इससे क्या मतलब है थुड़ा सा उस पर बताईए भगा बात तो हुई है कई बात अपना जो पहले है परंपरा में कोई काम नहीं था उसके अर्थ में हम परिवाशा दिये है नहीं मैं तो ये पूछना हूब जैसे की शब्द है तदाकार तदाकार वो बता तो लिए ना तद रूप तदाकार जब नहीं थे इस दे बता के साथ ठीक है पर हम यहाँ पर जब आप यूज करते हैं समयदारी के आर्थ में कह रहे हैं कितना तद दूर है बिलकुल दूर है तो किस चीज का आकार लेने की बात हो रही है तद आकार या तद रूप जब आप कहते हैं तो जो समझ की चीज हैं जो समझ की बस्तु है अशी शे अर्फ मेप का है आप हमारे बीच में जो दूरी है ये अपने में एक रूप होई के नहीं है ठीक है किसी रियाद आप परकार है तो एक परकार से जब हम तद रूप की बात करते हैं तो हम ये व्याप रूप तो बता तो दिया ना भाई मनेशिक की जो रूप जो है ना ये सब को रूप क्यों कह रहे है बबात रूप क्यों इसी दिया होता है कि एक दूशे के साथ कमिनिकेट होता है ने जिस आप कह रहे हैं शब्द भी एक रूप है अर्थ भी एक रूप नहीं है तो आपको समझ में कई साथ है रूप से क्या भी प्राय है आपको सामने को communicate हो जाए समझ में आ जाए तो यह चाहना था हम कहने से क्या तक लिप हो नहीं को तक लिप हो आपने का शब्द भी एक रूप है जो रूप होता है आपको रूप नहीं होता तो आपको कैसा समझ में आता है मतल़ जैसे आपने बोला पंखा शब्द वो बता तो दिया ना भाई बेदी आकार में सिमित नहीं है यह तो हम जो आकार में सिमित होकर करके communicate कर पाते है जैसा सब्दा सर्वत्र वैपक पहने लिए उसके बेर हर वस्तु सिमें बहाय भीगा है गिरा हुआ और के भीगा हुआ है तो उसके आकार में वस्तु के आकार में होगा है यह भीगा हुआ थी ऐसे कहा है समझनाता पड़ेगा बाबा, हम समझ गए हैं हूँ, ऐसा मान करके यह चलता नहीं, तो तर्शी बदा होगा, उससे चलता होता तो फिर कहां इतना माथा बच्ची होती, इतना माथा बच्ची का ही को होता है, बातवाशी, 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 बातवाशी हर वस्तु के साथ तदाकार भी है और तदुरूप भी है इन दोनों में क्या अंतर है बाबा तदाकार में और तदुरूप में तदाकार होने में वस्तु होने में विश्वास स्वत्व होने में विश्वास अंधों में तदुरूप में स्वत्व होने में विश्वास जब वो हमारा स्वत्व हो जाए स्वत्व होने में विश्वास अलग है कि नहीं है वस्तु के साथ ये वस्तु है पकड में आना पहचान में आना पहली बात फिर वो स्विकार हो के मेरा स्वत्व हो ये दूसरी बात यह हमसे अलग नहीं हो सकता है हमसे अलग नहीं हो सकता मतलब यह समझ अब मुझसे अलग नहीं हो सकता है हाँ वही तो है समझे तो है तो तदाकार तदरूप को साक्षातकार अनुभाव के साथ समझा जाए के कुछ अलग चीजें है तदाकार को साख्षाद करें और तदरूप को अनभो तो बेसिकली तो वो आपके पहले के शब्द भी परियाप्त हैं जो जीवन क्रिया के शब्द हैं तदाकार तदरूप के बिना भी बात पूरी है एक तरह से उसी के लिए आप एक तरह से पर्याय दे रहे हैं। अर्थ और वस्तु के पीछे जो अर्थ है वो पहचान में एक स्टेप। अर्थ प्रमानित हो गया है, अर्थ प्रमानित हो गया है, अनभव हो गया है। खास बात नहीं है। वो अचली ये जो शब्द हैं तदाकार तदुरू इनसे हमारा बहुत परिचे नहीं है। तो इसलिए कई बारी थोड़ा रहस्य हो जाएगा। इस तरह से साक्षात कार और अनभव शद से क्योंकि जादा समय से सुनते और उस पर सोचते आये हैं वो थोड़ा स्पष्ठ है जादा। इस, आर योड़ाओ इस तो झाल कार्वार हम झाल